Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 but Truth always exposes darkness. तो कैसे सब लोग, I hope everyone is fine and you are taking good care of your health. तो आज का टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि आज के टॉपिक में हम देखेंगे कि 19 AUGUST 2024 के बाद आपकी ज़िंदगी में क्या अवश्य होके रहेगा। अभी 19 AUGUST 2024 है क्या, काफ़ी इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये जो FULL MOON है, ठीक है, इसको बोला जाता है obviously the blue moon, definitely very rare. दूसरा ऐसा है कि इसको स्टर्जन मून भी बोला जाता है क्योंकि इस दौरान स्टर्जन फिश जो होते हैं वो काफ़ी तादाद में, ठीक है, बढ़ जाते हैं, उसका जो पॉपुलेशन है, ठीक है, समुद्र में बढ़ जाता है और इस दौरान फिशिंग होता है। तो उनके हिसाब से लैटिन अमेरिकन कंट्रीज, देखिए, और in the western culture it is known as a sturgeon moon. तो let's see, let's find out को कि इस दौरान आपके लाइफ में क्या होगा, क्योंकि ऑब्वियसली फिशेस है तो obviously they are the symbol for abundance. So let's see, let's find out. So universe spirit guides please guide करें कि मेरे जो व्यूअर्स है उनके ज़िंदगी में of course and of course after the sturgeon moon, after the full moon on 19 AUGUST के आने वाला है। इससे पहले मैंने किया है, शायद आई बटन पे जा रहा होगा, वो स्केच से मैंने किया है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे देखो, एक देखो यहाँ पे आप खुद देखो, यहाँ पे यहाँ पे क्या है, पत्ते आ रहे हैं पूरी तरह से। और ये पत्ता जो है एक चाइनीज पाम होता है ना, वो एग्जैक्टली वैसा पत्ता यहाँ पे है। अगर आप फोकस करके देखो तो एक गिटार यहाँ पे है। I can also see some kind of, you know, like, uh, instruments, okay, for, yes, I can see musical equipments, tools, ये मुझे ज़्यादा दिख रहे हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पे ये भी दिखता है कि आफ्टर 19 AUGUST, ठीक है, आपका वाइब्रेशन जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है, और आप लोगों को, ठीक है, जो है कन्विंस कर पाएंगे जिससे पहले नहीं कर पा रहे थे। बाय योर वॉइस आप बोल सकते हो, जो आप विश्वास करते हो उसके स्टेटमेंट्स के आधार पर आप बोल सकते हैं। कुछ हो सकता है कि लोग आपको विश्वास इसलिए नहीं कर रहे थे क्योंकि आपके पास वो प्रूफ नहीं था। सो हो सकता है प्रूफ ऑफ स्टेटमेंट्स, ठीक है, कहीं ना कहीं पे वो आपको बहुत फेवरेबल पोजीशन में लेके जाएगा। यहाँ पे मुझे इस तरह से दिखता है कि there is you know Someone who is just busy with so much work. यहाँ पे कोई बहुत ज़्यादा काम में व्यस्त होते हुए दिखाई देता है। So maybe it is like that after 19th of August you are going to get lot of opportunities. जब हमें मौका मिलेगा तभी ना हम यहाँ पे काम करेंगे, जब हमारे पास वो ऑप्शंस होंगे तभी ना जाके हम उस ऑप्शंस को चूज करेंगे। यहाँ पे फिर से एक केटल आ रहा है and I can feel like you know आपको जिस तरह से चाय या कॉफ़ी पीने से बहुत ज़्यादा लोग रिफ्रेश हो जाते हैं, ठीक है, चाहे वो मॉर्निंग में हो इवनिंग में हो, एट एनी टाइम वर्क के समय पे भी लोग ज़्यादा कॉफ़ी चाय पीते ही हैं। So I do think so that it is like that कि आप बहुत ज़्यादा स्केड्यूल्स के अंदर रहेंगे, हो सकता है मॉर्निंग टू नाइट शिफ्ट आपको करना पड़े, वो भी हो सकता है। एंड उसके लिए maybe like you are you are going to like skip lunch, पर वो सब मत करो, ओके। यहाँ पे जब हरियाली पहले ही दिखाई दिया था, द लीव्स जो पत्ते दिखाई दिए, उसका मतलब ही होता है कि good luck is definitely coming in your life and you are definitely waiting for this. आप तो इंतज़ार कर ही रहे थे, आप चाहते थे कि आपकी रिलेशनशिप को एक प्रॉपरली एक डायरेक्शन मिले, वो मुझे दिख रहा है। यहाँ पे कुछ सन की एनर्जी भी दिख रही है मुझे। यहाँ पे देखो, यहाँ पे जैसे सेंटर पोजीशन है one two three four five, like rays of the sun coming out from the centre point. आप खुद ही देखो। तो यहाँ पे मुझे ये तो मालूम चल रहा है कि जैसे बोला जाता है कि सूरज की रोशनी के बिना कुछ भी नहीं, ठीक है, इवन चंद्रमा भी अपना रोशनी जो है वो सूरज से ही लेते हैं। So I do think so that अगर आप किसी गलतफहमी में थे, अगर आपको किसी इवन सुपरस्टिशन भी था कुछ चीज़ों को लेके, फॉल्स बिलीफ भी था, आपने पाल के रखा था अपने दिमाग पे, आपको कुछ चीज़ रिस्ट्रिक्शन दे रहा था, आपको लग रहा था अगर आप ये करें तो लोग क्या क्या सोचेंगे आपके बारे में, वो सब कुछ चीज़ जो है ना वो गायब हो जाएगा। I can see like this. I can also see like you know there is a graveyard और समथिंग लाइक that, कुछ ऐसे जगह पे रखा हुआ है कुछ। So I do think so that this is a, like the death card, which indicates obviously the ending of, you know, certain things, कुछ ऐसा खत्म हो जाना जो और नहीं चाहिए आपको और, ठीक है, कुछ ऐसा विनाश हो जाना जिसका और आपसे कोई लेना देना नहीं है, वो कोई भी हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है, कुछ भी कनेक्शंस हो सकते हैं, छल कपट लोग हो सकते हैं जो आपके दोस्त के नकाब में हैं आपके ग्रुप में। Maybe it is like that, but that is better for you.
यहाँ पे मुझे इस तरह से दिख रहा है, ये कैमल है, ठीक है, और कैमल को माना जाता है, ऊँट जो है वो है रेगिस्तान का जो है जहाज़ है, जो काफ़ी दिन पानी और खाने के बिना चल सकते हैं, सर्वाइवल स्ट्रेटेजी उसके पास है। हम्म उसका बॉडी ही कुछ इस तरह से डिज़ाइन है कि वो बिना खा के भी चल सकता है, बिना पानी के भी बहुत दूर तक चल सकता है। So in you know I I do think so that after 19th AUGUST 2024 आपके पास जो है इनफ स्ट्रेटजीज आप बनाएंगे ताकि बहुत कॉम्प्लेक्स माहौल में भी आप एडजस्ट कर पाए, क्योंकि आपको पता चलेगा क्योंकि कुछ समय के बाद हो सकता है कि काफ़ी प्रेशर की वजह से आपको लगे कि नहीं मुझे जॉब छोड़ देने चाहिए, बट आपके पास जॉब हाथ में भी नहीं है, तो आप क्या करेंगे, आपको पता है that you will try to adjust, आपको एडजस्ट करना ही पड़ेगा और आप करेंगे भी, और आप बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अपने ऊपर, आपको जो है ना अपने ऊपर ज़्यादा नाज होगा कि पहले तो मैं इतना ज़्यादा हैंडल भी नहीं कर सकती थी या नहीं कर सकता था, आज तो मैं कर पा रही हूँ उस तरह से। I can also see that society चाहे कितने भी रिस्ट्रिक्शंस दे, आप इस तरह से बैठे हो अभी, आप इस तरह से बैठे हो अपने अपने सर ऐसा करके सोते सोते अपना जो लेग्स है उसको ऊपर करके ऐसे आराम से आप सोते सोते देख रहे हो। Anyway I do think so that maybe it is like that you know that आपको जो है कुछ जगह पे जाके ना वो काम कंप्लीट करने पड़ेंगे, मतलब आपको घर बैठे वो काम नहीं होगा, शायद आपको जाना पड़ेगा उस जगह पे और जाके फिर भी वो समाप्त होगा उस तरह से। I can also see अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कोई बेबी या something, maybe you will go to a doctor and checkup that, will go for checkups, उस तरह से है। I can see जब म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स दिखा उसका मतलब यही होता है कि बहुत चीयरफुल एटमॉस्फेयर, बहुत ज़्यादा मज़ेदार रंगीन शाम किसी के साथ, उस तरह से आपका कनेक्शन बनता हुआ भी दिखाई देता है। I can also see that आपकी वेट भी बढ़ सकता है, so take care of that. So खुशी के मारे हो जाता है। ओके, आपके एरिया में पता नहीं क्यों मुझे चमगादड़ ज़्यादा दिखते हैं। वाइल्ड बैट्स हो सकता है आपके एरिया में काफ़ी ज़्यादा आते हो और आप काफ़ी भगाते हो उसको। वाइल्ड बैट्स जो होते हैं ना, काफ़ी स्पिरिचुअली बहुत ज़्यादा इम्प्रूव्ड होते हैं, और अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा वाइल्ड बैट्स को देखते हो, मतलब बैट चमगादड़ अगर हमारे पृथ्वी से गायब हो गए तो आप ये जान के रखो कि हमारे पृथ्वी भी विनाश की तरफ जा रहा होगा, क्योंकि उनका सर्वाइवल बहुत इम्पोर्टेंट है, इसलिए वो स्पिरिचुअली बहुत इम्पोर्टेंट है। बैट मतलब चमगादड़ ही होता है वो, ब्लैक कलर या ब्राउन का कलर और विंग्स होते हैं उनका, जो पहले हम मानते हैं ना ड्रैकुला होता है, फिर चमगादड़ होता है जो खून चूसते हैं जनरली।
उस तरह से। So I do think so that maybe it is like that that आपको कोई टेक्नोलॉजी है जिसको आपको सीखना पड़ेगा, उसके साथ अप टू डेट होना पड़ेगा and then you can do many things okay I can see some robotic और समथिंग डिजाइंड एस्ट्रोनॉट्स या कॉस्मोनॉट्स कुछ उस तरह से दिखता है। मे बी लाइक आप एम करने वाले हैं कि आप एक रिसर्चर बनेंगे या साइंस फ़ील्ड में आपका काफ़ी इंटरेस्ट है तो ये आप नए कुछ डिस्कवर करने वाले हैं, कुछ नया इंटरेस्ट आपका बढ़ सकता है उस तरह से। All right so now let me see with the help of the dices तो हम डाइसेस से देख लेते हैं that after she is so cute ना। सी द फेस आप उनका फेस तो देखो। हमेशा always be happy in your life actually so after the full moon देखो you will have a smile on your face ठीक है? और मैंने आपको यही कहा कि आपको आपके घर से बाहर जाना पड़ेगा और यहाँ पे घर से बाहर ही आपका कदम बढ़ते हुए दिखाई दे रहा है। कदम बढ़ाते हुए चल, ठीक है, उस तरह से। यहाँ पे कीड़े मकोड़े मैंने आपको वाइल्ड बैट्स बताया था और यहाँ पे मुझे कीड़े मकोड़े में यहाँ पे कॉकरोच ऑल दो बैट्स मैमल्स ही होते हैं, फिर भी यहाँ पे मुझे ये तो दिखता है कि yes you are going to be free from certain connections जो आपको बहुत ज़्यादा हर्ट कर रहे हैं। ये तो है क्लियर पिक्चर क्लियर इमेज आपके सामने आ जाएगा and you will shine bright यहाँ पे किसी का बहुत ज़्यादा आशीर्वाद आपको मिलने के वजह से ना आपके कुंडली में ही है कि आप बहुत ऑलरेडी ब्लेस्ड है by divine and that is going to help you चाहे कोई भी आपको हानि पहुँचाने की कोशिश करे, आप उस चक्रव्यूह से बाहर आ ही जाएँगे। यहाँ पे कहीं ना कहीं पे अचानक से आपके लाइफ में कुछ ऐसा मॉडिफिकेशन या चेंज जिसका शायद आपने सोचा नहीं होगा but it will bring again the happiness inside you. So this is all about today's reading guys. I hope you like it, and if you like, please do share and subscribe. All the best to you. Thank you so much. Please claim. Thank you so much.